तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि level measurement के लिए हम DP type transmitter मतलब डिफरेंशियल प्रेशर type transmitter का यूज करते हैं। तो ऐसा हम क्यों करते हैं? एंड level measurement के लिए हम दो पोर्ट्स का यूज करते हैं, तो ऐसा भी क्यों करते हैं, आज इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो video आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, बिल्कुल भी स्किप ना करें। जब हम लेवल को मेजर करते हैं तो हम ओपन टैंक का यूज करते हैं एंड क्लोज टैंक का यूज करते हैं। ओपन टैंक का मतलब होता है कि ऐसा टैंक जो ऊपर से ओपन हो, एंड क्लोज टैंक का मतलब होता है जिसको ऊपर से कवर किया जाए, मतलब वो बंद हो। अगर हम ओपन टैंक में लेवल का मेजरमेंट कर रहे हैं तब ट्रांसमीटर की जो रेंज लेंगे हम पॉजिटिव में रेंज लेंगे। पॉजिटिव रेंज का क्या मतलब है? अगर हम इसका एग्जांपल समझें तो वो हो सकता है zero to five thousand M M W C. दूसरा एग्जाम्पल इसका हो सकता है zero to ten thousand M M W C. ये रेंजेज जो हैं ज़ीरो से शुरू हो रही हैं एंड पॉजिटिव में जा रही हैं, तो इनको हम पॉजिटिव रेंजेस बोलेंगे। लेकिन यदि हमें क्लोज टैंक के लिए level measurement करना है तब हम निगेटिव रेंजेस का भी यूज करते हैं। दोस्तों, निगेटिव रेंजेस के एग्जांपल अगर हम देखें तो वो हो सकते हैं minus ten thousand M M W C to zero, minus five thousand M M W C to zero, या हम कह सकते हैं minus three thousand M M W C to zero. तो क्योंकि ये ज़ीरो से नीचे मेजर कर रहे हैं तो इसलिए ये रेंजेज हो गई निगेटिव रेंजेस। एक क्लोज टैंक के लिए मतलब एक बंद टैंक के लिए लेवल कैसे मेजर किया जाता है, तो चलिए अब इसको समझते हैं। अगर कोई क्लोज टैंक है एंड उसके लिए हमें level measurement करना है तो हम दो प्रेशर पोर्ट्स का यूज करते हैं। तो आइए अब ये समझते हैं कि दो प्रेशर पोर्ट्स की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी क्लोज टैंक का लेवल मेजर करने के लिए। जब टैंक को अपर साइड से कवर किया जाता है, मान लीजिए कोई टैंक है एंड उसको हमने अपर साइड से कवर कर दिया है, तो टैंक के बंद होने के कारण एक प्रेशर एग्जर्ट होता है, मतलब एक प्रेशर लगता है। जब हमने टैंक को ऊपर से बंद कर दिया तो ऊपर की साइड में एक प्रेशर क्रिएट हो गया बंद करने के कारण।
अब इसकी वजह से टैंक के टॉप एंड बॉटम के बीच में एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो गया। अब इस प्रेशर डिफरेंस को मेजर करने के लिए एक डिफरेंशियल pressure transmitter की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब एक DP type transmitter की ज़रूरत पड़ेगी क्लोज टैंक का level मेजर करने के लिए। जो डिफरेंशियल प्रेशर type transmitter होता है, मतलब DP type transmitter होता है, उसमें होते हैं दो पोर्ट। अब उसमें एक पोर्ट होता है हाई प्रेशर के लिए, जिसको हम एचपी पोर्ट बोलते हैं, एंड जो दूसरा पोर्ट होता है वो होता है लो प्रेशर के लिए, जिसको हम एलपी पोर्ट बोलते हैं। जो एचपी पोर्ट होता है, मतलब हाई प्रेशर पोर्ट होता है, वो बॉटम साइड का पोर्ट होता है, एंड जो एलपी पोर्ट होता है, मतलब लो प्रेशर साइड पोर्ट होता है, वो टॉप वाला पोर्ट होता है। अब ऐसा क्यों होता है, चलिए इसको समझ लेते हैं। अब टैंक में जैसे जैसे लिक्विड का level बढ़ता है, हाइट के साथ में जो टैंक की बॉटम साइड है उस पर प्रेशर बढ़ने लग जाता है। मतलब इसको सीधे शब्दों में आप ऐसे समझ सकते हैं कि टैंक जितना ज़्यादा भरा हुआ होगा उतना ही प्रेशर टैंक की बॉटम साइड पर लगेगा लिक्विड के कारण। जो ओपन टैंक होता है वो ऊपर से खुला हुआ होता है, तो उसमें डिफरेंशियल प्रेशर क्रिएट ही नहीं होता है। तो ओपन टैंक के लिए level measurement करने के लिए अगर हम DP type transmitter का यूज कर रहे हैं तो उसके एलपी पोर्ट को हम यूज नहीं करते हैं, मतलब केवल एचपी पोर्ट से कनेक्ट कर देते हैं एंड एलपी वाले पोर्ट को हम एयर में वेंट कर देते हैं, मतलब उसका कहीं कनेक्शन नहीं करते हैं, उसको एयर में ऐसे खुला छोड़ देते हैं। या हम ऐसा भी कर सकते हैं कि ओपन टैंक level measurement करने के लिए हम pressure transmitter का यूज कर लें। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. ये video आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर करें। हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें एंड instrumentation की इंग्लिश वीडियोज़ के लिए हमारे English channel engineering study English को भी सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching the video.